हुंड़े ने भारत में आयोनिक 5 औल इलेक्रिक क्रॉसोवर SUV को लॉंच कर दिया है नई हुंड़े आयोनिक 5 SUV को आटो एक्सपो 2023 के पहले दिन सिंगल फुली लोडेड वैरियंट में लॉंच किया गया इस वाहन की कीमत 45,500,000 रुपे रखी गई है आयोनिक 5 की बुकिंग 21 दिसंबर 2022 से शुरू कर दी गई थी इसकी बुकिंग राशी एक लाग रुपे रखी गई थी जो पहले 500 कस्टमर्स के लिए ही है नई हुन्डई आयोनिक 5 को सिंगल पावर ट्रेन विकल्फ के साथ लॉंच किया गया है इसमें सिंगल मोटर सेटप शामिल है जो इसे रियर वील ड्राइव कॉन्टरिगरेशन देता है वाहन का एलेक्टरिट मोटर 217 बहब का पावर और 350 एनम का टार्ग जनेरेट करता है हुन्डई आयोनिक 5 में 72.6 किलो वाट लीथियम आयोन बैटरी गई है ये वाहन 800 वाट फास चार्जिंग को सपोर्ट करने में सक्षम है ये 18 मिनट में 10 से 80 प्रतीशत तक चार्ज हो सकता है आयोनिक 5 को सिंगल चार्ज करने पर 631 किलोमीटर की अनुमानित रेंज मिलती है आयोनिक 5 को कमणी ने पहली बार फ्रन्ट फर्ट मोटर शो के दौरान पेश किया था इसके अलावा इसे 2022 World Car of the Year, World Design of the Year और World Electric Car of the Year का भी अवार्ड मिल चुका है इसका एक्स्टीर काफी आकर शके और इसे शार्प लाइन फ्लैट सर्फेस और हाइली रैंक्ट विंड स्क्रीन से सजाया गया है इसमें दिये गए 20 इंच के अलॉइड वील और टर्बाइन जैसे वील्स के डिजाइन इसके साइड लूप को बहतरीन बनाते हैं इसमें क्रैश पैड, स्विच, स्टीरिंग वील और डोर पैड के लिए बायूपेंट का भी इस्टिमाल देखने को मिलता है IONIQ 5 में इंस्ट्रुमेंट, क्लस्टर और टर्च स्वीन के लिए 12.3 इंच की स्क्रीन, एक हैड अप, डिस्प्ले और ADAS जैपे फीचर्स को शामिल किया गया है इसके लाबा इसमें 3.6 किलोवाट के आउट्पुट के साथ वीकल टू लोड फंक्शन भी मिलता है जो लैप्टॉप, फोन और अन्य विजली के उपकरनों को पावर अप कर सकता है एक्स्टर्नल पावर आउट्पुट के लिए इसमें 2 पोर्ट दिये गए हैं, एक पीछे की सीटों के नीचे स्तित है और दूसरा चार्जिंग पोर्ट बाहर की तरफ दिया गया है